में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Biotax 1GM injection एक एंटीबायोटिक दवा है जो आपके शरीर में बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज के लिए उपयोग की जाती है। यह मस्तिष्क, फेफड़ों, कान, मूत्रमार्ग, त्वचा और मुलायम ऊतकों, हड्डियों और जोड़ों, रक्त और हृदय के संक्रमण में प्रभावी है। इसका इस्तेमाल सर्जरी के दौरान संक्रमण को रोकने में भी किया जाता है। Biotax 1GM injection कई प्रकार के बैक्टीरिया को मारता है और उन्हें बढ़ने से रोकता है। यह आपके लक्षणों को बेहतर बनाने और ख़ास इन्फेक्शन के इलाज में मदद करता है। इसे एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल की देखरेख में सीधे नसों या मांसपेशियों में ड्रिप, इंट्रावेनस इन्फ्यूजन या इंजेक्शन के रूप में दिया जाता है। आपका डॉक्टर आपके लिए सही खुराक का निर्णय लेगा। डॉक्टर द्वारा निर्धारित शेड्यूल के अनुसार आपको नियमित रूप से समान अंतराल पर इस दवा का इस्तेमाल करना चाहिए। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक ना छोड़ें और इलाज का कोर्स पूरा खत्म करें। दवा बहुत जल्द बंद करने से इन्फेक्शन वापस हो सकते हैं या बिगड़ सकते हैं। इस दवा के सबसे सामान्य साइड इफ़ेक्ट में रैश और डायरिया, दस्त शामिल हैं। कुछ लोगों को इंजेक्शन लगाने की जगह पर लालपन या दर्द हो सकता है। ये साइड इफ़ेक्ट आमतौर पर हल्के होते हैं, लेकिन अगर वे आपको परेशान करते हैं या कुछ दिनों से अधिक समय तक रहते हैं तो अपने डॉक्टर को बताएं। इसका उपयोग करने से पहले अगर आपको किसी भी एंटीबायोटिक से एलर्जी है और अगर आपको अपनी किडनी या लिवर संबंधी कोई समस्या हो तो आपको अपने डॉक्टर को बताना चाहिए। आपको अपनी हेल्थ केयर टीम को उन सभी अन्य दवाओं के बारे में बताना चाहिए जो आप ले रहे हैं, क्योंकि इस दवा से उनका असर प्रभावित हो सकता है या वे इसके असर को प्रभावित कर सकती हैं। गर्भवती और स्तनपान करने वाली माताओं को इसका करने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए हुए वेबसाइट के लिंक पर जाकर आप इस दवा के बारे में और ज़्यादा जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आए हो तो कृपया इस वीडियो को लाइक करें। अगर आपका कोई सवाल या सुझाव है इस दवा के विषय में तो आप कमेंट में बता सकते हैं। अगर आपको ऐसे ही और दवाइयों की जानकारी के वीडियोस देखना पसंद है तो इस चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।